अबसकार साथियों स्वागत है आप सभी क्या आपकी अपने यूटूब चैनल प्रकास डियूटेक में तो गैस यह यूपी स्कोलर सी 2021 आज और अगले दो दिनों तक आएगी सब की छात्रवित्ती सिर्फ इन तीन स्टेटस वालों की ही आ रही है छात्रवित्ती तो गैस मैं स्टेट मैं प्रूफ के तर पर आपको दिखाऊंगा तो होप आपने वीडियो को लाश्य तक देखेंगे वीडियो स्टाट करने इस पर आप सभी से एक बात कहना चाहूंगा कि कई साथी अभी तक 70% ऐसे लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं मगर वीडियो उनको रेगुलर देखते हैं मतब रोज देखते हैं तो वाई उनी लोगों से मेरा रोज है सब्सक्राइब करो बेल आइकन को प्रेस करो इतना सर्म दिंगी किस बात की है सब्सक्राइब करो बेहश्यक बेध़ड़क अंदास में तो शलेगा अच्वीडियो को स्टार्ट करते है आप लोगों का ज़्यादा वक्त नहीं लोगा आप यहां पर देख सकते हैं कि इस्ट्वेंट ने हमें स्क्रीन साट्स आजा किया कि उसकी 69,920 रुपई जो है वो 12,4 2022 की डेट में करीब 4 बच के 30 मिनट पर दखिया ट्रांसफर हुआ है तो टोटल आपको बता दूँ कि इनका कहना है स्कॉलर्सिप का पैसा है देखे यह बीटेक के चात्र है और बीटेक के यसी कटेगरी के चात्र है उनकी स्कॉलर्सिप पितने रुपीज जो है वो उनको प्राप्त हो रही है तो लाइप प्रूब आप लोग सारा कुछ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सब पेमिंट के हिसाब से यानि कि APBS प्रडाली के थूँ तो गाइस अच्छी बात है देखें कुछ चात्रों को चात्रवित्ती रिसीब हो रहा है हाँ यह नहीं कह सकते कि हजारों की संख्या में चात्रवित्ती आ रही है लेकिन गीने चुने जितने लोगों की आ रही है मगर हाँ इस बात का आपको यकीन करना होगा कि सच में चात्रवित्ती आ रही है क्योंकि यह प्रूफ जो है वो कहां से मिल रहे हैं यह बात आप लोग खुदी समझ सकते हूं जनरेट करना पॉसबल नहीं है हर सराय का कहना है कि भाई एक बात बोलना श्याता हूं कि ह हम सभी लोग जिसके स्कॉलर सीप नहीं आई है वो सभी लोग सोरा तारीक को अपनी अपनी डिस्ट्रिक में एक साथ जाके विकास भावन में श्ट्राइक करें एक दिन में जब पूरे डिस्ट्रिक में हर जगा श्ट्राइक होगी तो इससे बहुत ज़्यादा प्रभाव कहती है तो हम लोग इंतजार कर लेते हैं उसके बाद सोरह को लखनव में भी धरना होगा और इसके अलावा जूपी के जितने भी डीडेबलो आफ़ीस हैं वहाँ पे अलग अलग बीस पचीस पचास से श्टुएंट्स को इकठा होना सव श्टुएंट्स को जितना ज्यादा पॉस्बल हो सके और सभी को एक साथ प्रोटेश करना है अवाज उठानी है अगर हर एक डिश्ट्रिक के डीडेबलो अधिकारियों का जो भी कारयाल है वो घेरा गया उस पे धरना किया गया उस पे प्रोटेश किया गया तो यकीन मानिये हर एक नियूस पे परिसाड किया को free में cover करेगा और शे मामला लखना हूँ तो छोड़िए दिल्ली तक पहुशेगा तो scholarship के लिए सभी को ये मालूम होना चाहिए कि UP में छात्रों के साथ गलत किया जा रहा है इस बात का हर किसी को अभास होना चाहिए इसके करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम जो है वो वीडियो को सेयर करना है सारे group में सारे story status जो कुछ भी है लगा दो दूसरी बात दूसरी बात यह है कि मैं सभी YouTube के साथियों से इस बात का request करता हूँ कि भाई वैसे भी हर एक काम करते हो इसको को भी करना है सभी को सोरत तारीक को अपने audience को आगास करना है कि वह सभी जो डीडेवलो के कारयाल है वहां पर प्रोटेश्ट करने लखनव में भी प्रोटेश्ट करने डाइक ली समझ गए और तीसरी जो request है मैं कहना चाहूंगा वो यह है मेरे दोस्त की अलग अलग इस्ट्वेंट्स का मैसेज जो है वो लगा तार आ रहा है कि सर आपको कुछ क्यों करना है तो आपको सिंप्ली चैनल को सब्सक्राइब करना है टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लेना डिस्क्रिप्शन में ल स्कॉलर्सी पाने के लिए अच्छी बात है और उमीद है तो यहां पर देखिए जाविद मस्तफा जो लगातार छात रित्र में यूपी में काम कर रहे हैं तो आपको बता दूं कि इनका क्याना है कि स्कॉलर्सी का जो भी धनरासी है वो अप्रेल इंड तक आएगा लेकिन हम अप्रेल इंड का इंतजार नहीं करेंगे हम डैकली सोरको जो प्रोटेश्ट है वो करेंगे और देखिए कई सारे स्कॉलर्स का क्याना हो सकता है तो ठीक है 17 को मंडे है उस दिन हम लोग प्रोटेश्ट किया जाएगा आप लोग को बिल्कुल परसान नहीं होना है आपक कि सक्षा दिक्षा को ग्राड करने को का जायरा है अगर वहीं चात्रवित्ती नहीं मिले तो खाक वह पढ़ाई को कंटीनिव कर पाएंगे यह सवाल में आप सभी से पोस्ता हूं आप लोग कमेंट करके बताएगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग सब्सक्राइब कर सकते हो इस्टेटस कर से चेकर नहीं प्रिविएस वीडियो बता रखा तो यहां पर आपको सिंप्ली बैंग नेम अकाउंट नमबर डालके चेकाउट कर लें अगर प्यफमेस परसा सो हो रहा होगा तो आपको यहां सो सारा कुछ रहा उसको जान लेना है तो गैस सारा कुछ जो कुछ भी था उसको मैंने वीडियो के माध्यम से आपको इनफॉर्म कर दिया है बाकी अभी आपकी मरसी है या स्कॉलर सिप आपको लेनी है तो एक्टिव भी तो आपको रहना होगा मैं बहुत कर सकता हूँ आपका ही तैसी सुख्चिंतक होने के ना आपकी तरफ से कोई रिस्पॉंस नहीं मिलता ना तो काम करने का मन नहीं करता है थैंक्स फर वाचिंग जे